ये है कैसा सफ़र। तो चलो प्यारे बच्चों, इस वाले क्वेश्चन को देखो, एक अच्छा सा क्वेश्चन है। ऐसे तो प्रीवियस ईयर को जो क्वेश्चन है, इससे इससे पहले वाले अगर दो क्वेश्चन देख लोगे तो उसमें मैं यही काम किया हूँ कि सेंट्रल जो मैक्सिमा है उसका विड्थ निकाला हूँ। तो ये भी वही है सेंट्रल मैक्सिमा का विड्थ निकालना, बट ये न्यूमेरिकल नंबर में है। तो सबसे पहले जो सेंट्रल मैक्सिमा उसकी विड्थ निकालने के लिए बेसिकली देखो मैं यूज करता हूँ यहाँ से, आ, तो ये सिंगल स्लिट है और ऐसे यहाँ से ये ए है और यहाँ से परपेंडिकुलर डिस्टेंस पे स्क्रीन रखा हुआ है, दिस इज द स्क्रीन, और यहाँ से कुछ ऐसा सेंट्रल मैक्सिमा होता है, ऐसा कुछ पहाड़ जैसा होता है। तो ये वाली जो रीजन है, this region width of the central maxima, this is the width of the central maxima, that is यहाँ से मैं y मान लेता हूँ, तो यहाँ नीचे भी कितना होगा, y होगा ये वाला डिस्टेंस, ठीक है। तो यहाँ से ये वाली विड्थ अगर निकालना तो ये एंगल मैं थीटा मान लेता हूँ, ये d है, तो यहाँ से साइन थीटा, ठीक है, अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू यहाँ से tan theta approximately equal to y by d. और अगर मिनिमा यहाँ से अब फर्स्ट मिनिमा स्टार्ट होगा, ये जो मैं दूसरा कलर ले लेता हूँ तो मैं थोड़ा सा ज़्यादा फील आ जाएगा। तो यहाँ से तुम देखो ये वाली जो रीजन है प्यारे बच्चों, यहाँ से फर्स्ट, यहाँ से फर्स्ट मिनिमा यहाँ से स्टार्ट होता है और यहाँ से फर्स्ट मिनिमा स्टार्ट होता है। तो मिनिमा का जो कंडीशन है, आई होप कि आप पढ़े होंगे कि path difference delta x is equal to A sine theta is equal to यहाँ से एन लैम्डा, और फर्स्ट मिनिमा की बात करोगे तो एन इज इक्वल टू वन, तो यहाँ से साइन थीटा की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी लैम्डा अपन ए, ठीक है। अब ये वाली इक्वेशन और ये वाली इक्वेशन इन दोनों को इक्वेट कर दोगे तो यहाँ से y upon capital D is equal to यहाँ से लैम्डा अपन ए आ जाएगा। तो जो y की जो वैल्यू आ जाएगी, y की वैल्यू आ जाएगी वो lambda capital D upon A आ जाएगी। तो जो विड्थ आ जाएगा, width of the central maxima that is two times y आ जाएगा, that is two lambda capital D upon small a. यही पूछ रहा था। अगर आप डायरेक्ट फार्मूला ये रट लिए हो, याद है डायरेक्ट फार्मूला, तो आप डायरेक्ट फार्मूला भी लगा लगा सकते हो, मैं आपको नहीं रोकूंगा, ठीक है। तो ये यहाँ से तुम अब कुछ नहीं करना, इसमें क्या करना है, वैल्यू डाल देना है। वैल्यू देखो लैम्डा की वैल्यू यहाँ कितना है, तो लैम्डा की वैल्यू यहाँ पे आ, हाँ एक मिनट, लैम्डा की वैल्यू सबकी वैल्यू यहाँ डाल दो टू, और लैम्डा की वैल्यू है ऊपर देखो यहाँ सिक्स हंड्रेड नैनोमीटर है, तो यहाँ से सिक्स हंड्रेड नैनो टेन की पावर माइनस नाइन, और डी कितना भाई, कैपिटल डिस्टेंस डी क्या है, स्क्रीन और सोर्स के बीच टू मीटर का डिस्टेंस है, दिस इज टू मीटर डिस्टेंस और स्लिट विड्थ ए ए की वैल्यू कितनी है यहाँ से वन मिलीमीटर है। वन मिलीमीटर मतलब टेन की पावर माइनस थ्री मीटर। ध्यान रखना ये सब एसआई यूनिट में मैं सॉल्व किया हूँ। तो अगर इसको सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगा ट्वेंटी फोर और इंटू टेन की पावर माइनस नाइन और टू, यहाँ से माइनस सेवन और ये ऊपर गया टेन की पावर माइनस थ्री तो टेन की पावर प्लस थ्री बना। तो ये बना ट्वेंटी फोर इंटू टेन की पावर माइनस फोर और दस से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये two point four into ten की पावर माइनस थ्री मीटर आ जाएगा। लेकिन हमारा सोल्यूशन मिलीमीटर में है तो 2.4 millimetre is the width of the central maxima. That is अपना यहाँ से तुम देखोगे 2.4 मिलीमीटर मतलब यहाँ से डी ऑप्शन सही हो जाता है, ठीक है ना। Thank you.